अक्सर हम आपके लिए लेकर आते हैं कुछ ऐसे बिजनिस आइडियाज जिने आप अपना कर अपनी जिंदगी में कर सकते हैं खूब तरक्किए अक्सर लोग बिजनिस करने के लिए बाजारों पर नजर बनाई रखते हैं आखिर क्या बिजनिस किया जाए अब यही सोचने में महीनों और साल लग जाते हैं इसी कड़ी में हम आपके लिए लेकर आते हैं नेने बिजनिस जिने आप अपना कर खूब दंदौलत कमा सकते हैं तो चलिए ज़ादा देर ना करते हुए आपको इस नए बिजनिस के बारे म आपको रोजमर्रा की चीजें इस्तमाल करनी होती है और अगर आप किचिन से जुड़ा बिजनिस करते हैं तो उसमें खूफ मुनाफ़ा भी कमाया जा सकता है अब देश में पूरे साल कहीं न कहीं प्यास की कमी से दिक्कतों का सामना करना ही पड़ जाता है तो कहीं कुछ ऐसा समय भी आता है जहांपर प्यास की उपलब्दता काफी जाद हो जाती है और इसके चलते रेट में गिरावट भी आ जाती है ऐसे में अगर आप कम रेट के प्यास को पेस्ट में बदल दिया जाए तो इसे पूरे साल आसानी से बेचा जा सकता है इस कारोबार में लागत जादा नहीं है और पूरे साल मुनाफ़ा आप कमा सकते हैं अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर इस बिजनिस में कितनी रकम लगती है कितनी रकम से इस बिजनिस को शुरू किया जा सकता है तो चलिए आपको बताते हैं इस बारे में कि आखिर इसमें कितनी लागत लगती है अगर आप प्यास के पेस्ट के कारोबार की लागत की बात करते हैं तो ये होती है करीब 4-5 लाक रुपे इसमें एक खास बात ये भी है कि अगर इस कारोबार को शुरू करने के लिए आपको मदद चाहिए तो आप सरकार से ले सकते हैं खादी ग्राम उत्योग आयोग यानि की KVIC ने प्यास के पेस्ट के कारोबार को लेकर एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट तयार की है जिसके मुताबिक ये कारोबार करीब 4,20,000 रुपे में शुरू हो सकता है और इस कारोबार को शुरू करने में केंदर सरकार की मुद्राल लोन योजना से भी आप मदद ले सकते हैं अगर आप इस बिजनिस में इतना पैसा लगाने के लिए तयार हैं तो साल भर में करीब 113 कुंटल प्यास के पेस्ट का उत्पादन कम से कम क्या जा सकता है अगर इसे 3,000 रुपे परती कुंटल के हिसाब से बेचा जाए तो इसकी कीमत करीब 5,80,000 रुपे हो जाएगी तो भी गटा दिया जाए तो भी पौने 2,00,000 रुपे का मुनाफ़ा दिखता है वहीं जैसे जैसे कारोबार की समझ बड़े तो आप अपने इस बिजनिस को भी कई गुना बढ़ा सकते हैं यानि कि प्याज से और क्या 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 जा सकता है इसका यूज और किन किन चीजों में क्या जा सकता है अभी के लिए फ्लाल इतना ही खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए One India Hindi